विश्व माँ युद्ध स्मारक खरू उस्ते हुन्चन रविश्व माँ हज्जारों युद्ध स्मारक खरूशन तथापी तेहरादुनकू कलंगा युद्ध स्मारक विशिष्ट चाँ यसर्थ माँ की विश्व माँ युँ युट्ध स्मारक हो जुन सत्रू पक्षे को सम्मान मा विजई स्यनाले रहें निर्मार्ण गरेको हो हो युँ सत्य हो अंग्रेजले असंखे युद्ध लड़ेको सा तरह युँ युद्ध की कारणले उनिहरलाई समेथ विशिष्ट लाग्योता केरे वल सागी को उड़को नखै पानी को रगा चार आशु लेको रेको कथा हो यु लाला पानी को कथा हो यु लाला पानी को मेजर जनरल जिलस्पी लाई दून छेत्र को जिम्मा सुम्पियो जिलस्पी वेलोर र जाबामा विद्रो दभायरा ख्याती कमाय का वेक्ती थिये हे स्टिंग्सले अउपचारिक रूपमा नौवेंबर एकमा युद्ध कोष्णा गरे पनी उनका कमांडर हरुलाई बरसारीतु हटना साथ कारेश्चत्रमा हुमिनु भन्ने आदेश दिये का थिये जिलस्पी अंतर्गत का दाया फाउजी पंक्ती साहन पूर्बाट अगाडी बर्दै देहरादून, कलंगा, नहन, जैथक कबजागर्दै, सिर्मूर, पुग्नु परने थियो जस्ले गर्दा, अमर सिम्मा अंतर्गत को फिल्ड सेना को काट्पर्णू सितको संपर्क अबरुद्ध होस फालसोरुप, नेपाली सेना राजदानिती रा हटना पनी नसकोस, रा त्यो दिसाबाट थप साहता पाउना पनी नसकोस तेसपसी यो पंक्ती बायातर्फ लागेरा, मेजर जेनरल अक्चर लोनी को दोस्रो पंक्तीले गर्ने कारे मा सगाउनू थियो इदुई पंक्ती सम्मिलित भायपसी मेजर जेनरल जिलस्पी ले यो समिक्त दस्ता को कमांड लियेर अमर सिम्म अंतर्गत को नेपाली सेनालाई आत्म समर्पन गरना बाद्दे पार्नू थियो आसरेजने गरूप मा युद्ध शुरू नहुं देई युद्ध शुरू नहुं देई युद्ध शुरू भायको थिया ना कोस्टनापनी भात थिया तरह जेनरल जेलस्पी जो साहरानपुर्मा थिये उनको फोज ले अक्टूबर उन्नाईस अठार से चाओद तो दिन कुमाउं, गडवाल रा अरू गोर्खाली गड मा प्रवेश पाउनको निम्ती कलंगा को किल्ला, खाटी हरू र तेस इलाका का उपत्यका नियंत्रन मा राखना जरूरी थियो कप्तान बलवद्र कुमार लाई यो चित्रको प्रति रक्ष्या का लागी जिम्मेबारी दीएको थियो एप्रोच सारा ए गारो थियो बलवद्र कुमाणले दूर भवील आ प्रवेश पाउनको प्रवेश प्रवेश पाउनको निये से इन अन्या तुली आ शाल कई दूर भवेश नियू शाल पार्खाल थियो से अधो फेरी साल अजा नियू पाई पाई ढ सूरू यह जब आपना रुपरीनेट हमाँ जाजा और तेस्माँ पनजी अरू शाप जाए को तरह भूत पनजी अरू मनचे यह जरी नायरे भूत आरुट आप जाए कियो है मेंटेन गरें थियो बिशेस्केर उसको तो पर आर्टेजी पीशे सरकोव माँ चै उसको चै बेपत्ता ठूलो सुपरेड थियो लणाई को बैला चै शुरू माँ चै लोगबोग उसले चै उसले चै इंडिया को भारत को बशेको लोगबोग लगबोग हाजार जाना चै उताईको यूरोपेन फाउत्यो बांकी चै इंडिया को भारत को बर्शेको लोकल फार्फ खोर्शारू लाइका थियो मुख्य तेस्मा जाई उसको चै प्रसस्त हेवी आर्टिलिरेयरू उले प्रायोग गारेका थियो मुबिलिटी यू लगिस्टिको लाइ मुबिलिटी फ्री तला प्लेन मा थियो हाती घोडा खचार जेपन प्रायगाने सही लाइ थियो त्यो ठाउमा चै द्याजन सम्मा चै लणाईका लाई चै शजीलाई उले चै फाउज अरू हात्यार अरू सफलता पूरवक आक्रमन गर्न सामने तया सत्रू बंदा तीन गुणा बड़ी फ्री तला प्लेन मा थियो पॉज आवसे कुन्छा तरह नाला पानीमा अंग्रेजको नेपालीको भंदा कम्तीमा दस कुना बड़ी फॉज तैना थियो विशेत चाड़ा गुल्मा अरू थियो त्यास मामने एउटा चाहिए पुरानू गर्वक गर्ड चाहिए अड़ मार वल्टन थियो बनने इध्यास रिकर्ड गर्या छो रो नेपालको जे हाथ हत्यारको शिल्षामा ज्यादाई सिम्मेत थियो तैसमा बड़ी मुख्यत तो परू आर्टिलीरी पिसेसरू लाइट मा थे थियो शोट रेंज लाइट मा थे थियो जुन चे पाड़ माजे तेती इफेक्टिव उनसक्दाई ने थियो पनिन्च लडाईको महत्तो पूर्ण आमस बंदो बस्तिले ओ गर्छा नेपालको सिमित स्रोत थियो नेपाल सरकारको बार्षिक आमदानी सन 1792 मा 25 तेकी 25 लाइट रुप्या थियो र हुलाकी मार्ग पाहडी बाटो हुदै साथ सै कोस फैलिये को थियो निरंतर रूपमा हतियार र गोली गठा बनोने काममा काली गढ़ हरु खट्टी रहे हजारों गाउली हरुले बिना पारिस्रमिक युद्ध सामागरी मोर्चा सम्म लगने कारे को निरंतरता धी रहे परंतु काठ्मांडु बाट गोर्खालीले जिते को पस्चिम पट्रिको अंतीम बिन्दु पुग्न ढाक लाई ने तीन हप्ता जथी लागद थियो कप्तान बलबद्रलाई थातियो की उनका सामू बिवल तुलेवनी अस्यमानता रा आधुनिक तोपको चुनावती थियो तरवनी अंतीम सम्म किल्लामा टटी रहने कुरामा द्रेट थिये यो संकल्पलाई सफल पारना हरेकले आफनो भूमी का पुरागरना जरूरी हुन थियो अमर सिम्मले सही ब्यक्ती चाने का थिये अटक हुनोबंदा दुदीन अगाडी पहलो अटक को दुदीन अगाडी चाई बिडिस कमांडर ले लोकल कमांड़ाटे ते जोला खास जर्णरल जलस्पी में कमांडर आई पुगी सवन भाग थे ना लोकल कमांड़ाटे चाई 22 अक्टोबर मा चाई योटा चिथी चाई दूद मारफ़क बलबदर कौन ला पढ़न भाग थे हो ते चिथी मां चाई के थे हो बने चाई यो फोट किला स्वरेंडर गार नवे चाई एसको प्रतिफल चाई राम्र होने चाई ना चीथी चाई ते दूद को आड़े नाई बलबदर कौन ले चातर फ्याल दिनको लाणाई मांड़ाब दिन चो बलबदर कौन ले एक्सपेक गारे का वंदर अले आड़े नायो अवाले चाई आपनो डिफेंट्सिव पोजिशन बन उन दे नहीं हुनन थे हो कॉम्प्रीट बईसे ये थे ना जोबिस अक्टोबर मां चाहिन योगो अटेक बागतियो प्रोविशन अटेक यह मां चाहिन खास ठूलो फाउज जुझ भागते ना रो यह ज़े फोट को नजी सम्मत गए तरा चाहिन मांचे तट लाई चाहिन चाहिन ज़े ज़े थे जाने लाइट आर्टेर प्रस्ता फार बागती हो तरह यो इस बाटाव केमिलाईन एस बाटा कम्प्रीट फेला बायो दोस्त्रो एटेक चाहिं एक हफ्ता पा चाड़े अक्टोबर एक्टीस माँ अठाशे चाओद माँ बाए गो थियो प्राइसमा चाहिं वहाले जे डिटेल प्लान गरे रहे अटेक अनु भाया मुख्य कोरो चार दिशा बाटा अटाइक अनु भो नर्थ वेस्ट, नर्थ इस्ट रह सौथ बाटा चाहिं वहाले जे चार एफप्रोजर बाटा अटाइक अनु भाग थियो सुरियो देश संगई तोप बढ़की न थालेओ मदय पूरको चाहिं है नेपाली हरको कोट्यो टोली ततकाल तोप माथि आख्रमाण गरर उनेर जाही पचाडी हरदाइ कला थे फरकिये फरकिये पंची जिलेशपीले अगाडी बढ़नु उनको मलने मानेन रोखन सकेनना ततकाल उननले तोप क्यों पीशा गर उनेर आक्रमन गार नित्व दस बजे को समय थिए बास्तमा दस बजे तिरो अगारी बढ़नू पनित्यों तर्म उल्लेश आट बजे न आगारी बढ़नु अधेश देपसी उनको योजना लिगती लाथालेंगा उननो थालेव तोली अगारी गार पिछा गरते गयो गशाई उनेर गजास मादार आमरो टोली अउड़ा बिडिश हरुगा यो ठीचे रुटियों ऐरिश ड्राला लिगती उनको योजना है। उन्ते आक्रमण गरी दुस्मान्चंग आमने सामने हुन, फलदायक हुन्च बने रॉण। उनिहरको दाबीतियो की एउटा युरोपेन सिपाई तालिम प्राप्त नवभाय का दस वा बड़ी दक्सिन एसियाली सिपाई बराबर थियो। यही अवधारना बाट ग्रस्त रोयल आईरिस रेजिमेंट का अंग्रेज सिपाई हरू। गोरखाली लाई हेलाको दुष्टिले हैरते। उनिहरू दुस्मान्चंग भिर्णा एती उच्छुक थिये की उनिहरू अरू भंदा निकै अगाडी पड़ी सके का जिये। अंग्रेज हरू मदद बिना अगाडी पड़ेको देखेरा गोरखाली हरू किल्ला बाट निसके। ताब बाट खुकुरी निकालेरा उनिहरू विश्ण आमने साम्मो फिड़नतमा उठ्रिये। ड्रागून्स हरूले तेस्बंदा पईले कईले खुकुरी देखेका थिये न। र गोरखालीले उनिहरूलाई पराजीत गरे। केई छण में अन्ठाउन्ना जाना ड्रागून्स खायल भायरे ठले र चार जाना माजिये। तेस्बंची उनिहरू अस्त बेस्त हुदै पचाडी हटे। र अंग्रेज हरूलाई महसुस भायकी अब उनिहरूका साम्मो येस दक्षिन एशियामा तेस्पेला सम्म भोग्ण न परेकू कठीन चुनोती खडा चबाने र। अंग्रेज हरूले उत्तर पस्यम परखालमा किल्ला चिरने ठोका चब अनिकुरा पत्ता लगाए। अंग्रेज हर्स आर्टिलरी ले चब पाउंडर तोप ठोका को 30-40 गज नजिक पुरियाए। एक दुई राउंड तोप को गोला हाने पसी उनिहर ले नेपाली तोप असक्त भाय को अनुमान गरे। नेपाली सिपाई का परिवार स्रीमान संगय बस्त थे। जिलस्पी ले क्रोध ले स्तब दहुदे। अफना सिपाई हरु माथी किल्ला को मोर्चा बाट, केदाकेची महिला र पुरुशरुले उग्र गतिले बरसाय को छर्रा, बाढ, सानुखाल को बाढ, र धुंगा को सामू, छटपटाय को दृष्य हेरी रहे। यो स्तितिको मोका छोबदै नेपाली हरु किल्ला बाट निश्किये र तिब्र बेगले दोडिये र, छब पाउंडर तोपती र बड़े र आत्म सम्यम का साथ त्याहाँ भायको एक मात्र स्पोंज स्टाफलाई तुई टुक्रा पारे र तोपलाईने माउन बनाई मैंन कमांडर हुँ, मह अगाडी गए वन्ता मेरो पिछा लाग साइने र पषी लागलान वनिशाम माँ आपना पसमा आपसमा भायको चछाए तलवार ले निकाले र ताग तलवार अनीशाए बड़े र समला आदेश दिये मेरो पिछा गरनू कमान मिलाइज, नाव पर दी ओनर अव दी कांटी दून! एंजर सब कोरा आयो, लोगते घलेज, तन्यावीन नावीं दून, दून, नावी बिवस्ता मिला है, तिस एक अवी आरचली बंबार्डमेंट गड़ी नावीं दौस्तार्ग चैनि अर उपायर जान की चाहते नावी जान शगदेने उनने उनने ले उननेवी। शोद्वित्राइगारी काना चाहिए आर्टिलेर चाहिए मगाया बल्बद्र कुवर लेपेनी रियन्फोर्श्मेन्ट वरी परी खासकारे रा जेनरल अमर्शिंग थापाले मांगनु भागा थियो वाले विविनाठाओं वाट रीन्फोर्श्मेन्ट पठानु भागा थियो तर त्यो रीन्फोर्श्मेन्ट चैने फाओ जरू जाहिए भीत्रा आउनु शखे ना कुणे-कुणे इत्यासमा रिकोर्डेट चाहिए उटास पत्ती चैने भीत्र छीनु सखे भननें वोच्छा नो चाहिए पिसे सरू तो भरू कोली काथार राइप भची उन्हाई जाई एक बाहिना पची शब भिश्णों गवारमा चे उन्हाई जाई जाई तेसरो युद्धर, तेसरो लडाही, तेसरो हमाला गरे मेन एटेक पूरवाट वाट अटेक गरे रहा तुवभन आ पाहिला चाहिए है वही बामार्ड में नहीं गरे आगा शत्ता इस्तारी को द्यूसर सम्हामा गरिब एक वजे तीर है किलाको पुरी प्रखाल मा जाए ठुले ही पॉअलर देखिए तो देखिए लगे तयो देखि अर्ष एक वाल रपजी पाल नेख भूगे उनी जंब गरने तेया हम फालनी इस्तितियमा पुई जे तकक्क अड़े होनी जाए हम फालना सब्सकेटन त्यान अर्श पोछी नहां बित्रवार ता चार्ज भाहि राते हैं गुलिया उनी ले लागे उनी गाहिते लगे औरको औ अबनी प्रयाश गरे भित्रखेरे लागोट से सब्सक्ते हुदावे हाज में दुद्धिर को जा नवाना प्रयाश गरे भितरछेरी कोर्ण नव को सहते हुद ह onda बता है कि अख्ति उपनें कॉठनल मावि एक भर करें filthy लाए कि मिल्यार Красशनेमा एक वापनिक बाड टलहेरा चाहिए तो एरिया मा पूरा बासको चाहिए तिखा सुईरा हरू तो राहर गवर्खाय ले उनलो अपंड़ भास्ताम मा पहलो गहरा मा चाहिए पहलो लेयर मा तो रहेए तो इस्पषी अश्पछी अनि तो बंदा मुंतिर बंकर भरू बनाएगो माउबेले आफनो स्ट्रामिंग पार्टी लाई फिरता बोलाए रच्छेतिको बिवरन लिये। तेसरो खेपको आक्रमन सम्भामाँ साथ से पचास अंग्रेज को च्छेति भायको थियो। युश संख्या भया नक्ठियो। किना बने गोर्खाली हरू साथ से बंदा बड़ी थिये नन। गोर्खाली हर्णे पनी भारी मात्रामा हताहती बेहोरनु पर्यो। साथ सै राउंड, अठार पाउंड को गोला खर्ची सकता सम्मपनी किल्ला अंग्रेज को हाथ मा पर्न सके गुथिये न। जबकि जिलस्पिले सजिलो र दृत गतिमा विजे आसिल हुंचा बनने विश्वास करे का थिये। र अक्टर लोनी लाई नौबेम्बर एक सम्ममा सिर्मूर्मा साहता पुर्योंने बाचा दिये का थिये। किल्ला कबजा गर्ने तेस्त्रो प्रयास बिफल भायपसी अंग्रेज हरुले युद्ध कला बदले। 28 नौबेम्बर को दिन अरको इन्फेंट्री आसल्ट प्रारंब गर्नुको सठ्था किल्ला लाई चारेई दिशाबाटा खेरेरा खेराबंदी मा बाले। माउवेले अब आफनो निसाना बदले। किल्ला को सठ्था तेसको सुरक्स्यार्थ तैनार वेक्तिलाई तारो बनाए। उनले तेस बिला सम्म जन मजबूद बनाएको गनर हरुलाई किल्ला भित्र एंटी पर्सनल गोलाहने निर्देशन दिये। नाला पानीको कमजोरी तेस्ठाउंको अपर्याप्त पानीको आपुर्ति दियो। माउवेले पानीको बाहिरी स्रोत पत्ता लगाए र काटन आफना स्काउट हरु खटाए। किल्ला भित्रको अत्यन्ते सानो स्थरफल मा तोपका गोला बत्ति दैत्य हराएका मानीस्षरलाई तरलाग दो चोटलाग न थालियो। तोपको गोलादे पानी राखेका सइयों पानीका थेमपाहरु खोड़ी दियो। नेपाली हरुले युद्ध को अंतराल मा दुस्मन प्रती नियाय संगत आचरन र शिस्टाजार देखाए। नवेंबर 28 को बिहानी मा माउवेले गोलाबारी रोकायर, कप्तान बलभद्र सिता आफना 13 मृतक सिपाई को लास लईजाना अनुमती मागे र बलभद्र ले अनुमती दिये। कमांद्स फाइरिग! कमांद्स फाइर बलभद्र कुवर एसमा अडिक थिये। कुने भी आथमा आथमा संपड़ना गरनी किला भीतर आउसन मानने लड़दे मरने हो भनी खाल गोचाहिए। तो द्रीड़निस से उनले बेक्त कर र था थे। तीसनोंवर को चाहें agora को दी जिती हो एक टोली जसरी पानी लेओन सखी चाहें बन झा यह झानी प्रियास कुरुप मानी रूप्मां फो अन्तिम प्रियास कुरुप मां मधन तर्फी लुप माझाई जाधरी बेढ़ें बिटिशा ले लेहां पानी लेओने दियानन भी़ के लगवती रूप में पुझाया चछानी मेधनी उने ले ले प्रश्ट रूप में बजी सेगे पची उनलाई त्याहाँ वड़ भौधी रूप में उठाया रहा तरी उंच जब वस्ती उठायारे ने कि लावाड जानी वननी त्यों एवजना बनाया तिन भजी तीस्तारिक बिहानी पख चार बजे अंग्रे जरू किल्ला भीत्र चिरे रा आफनो कबजा मा लिए बत्तिल्याय रा बिबत्स हत्याको द्रिश्य भाय वीद भाय रहे रहे किल्ला निरिक्षन करने हेंड्रिस सेरूल सबी बंदा पहिला मद्दे का थिए किल्ला सानो थियो रा सम्पूर्ण स्थान लास ले भरिये कुधियो तियो सानो ठाउमा चायासी उटा लास ठली रहे का थिये घायते हरको अबस्ता दय निय थियो लास र घायते लाई कुल्चने डरले साबधानी साथ भित्र चिर्नो पर थियो किल्ला भित्र पिडाको आवाज र पानी पानी भने र चित्यायको सुन्नें थे तिया योटी खुट्टा भाच्ये की यूबती थिये लास रुले उनको सरीर ठीचीय काले उनी हलचल गर्ने स्थितिमा थिये नन ब्याकुल मुद्रामा कसेले पानी ख्वाई देला की भन्ने आसले मुख बाईरे है की थीन त्या अरकी मैला थीन जो आफैलाई चोट लागे को तथीयन तर उनको छाथीमा खाईते बच्चा थियो ती मैला को इस्तिती अथी दयनी ये थियो तर बच्चा चाई बिचलित नवै दूद पी रहे को थियो योटा गोरखाली चाई उच्छान मा पल्टी रहे को थियो टाउको मा चोट लायकाले उँ होस मा थियेन रगतले लत्पतियेको धुलमा उसले अउलाले आकार कोरी रहे को थियो सबे बंदा मन्चुने दृष्या चाई दूद योटी सानी बच्ची को थियो योटी चाई चार बर्स जती की थी रा अरकी एक बर्स जती की ठुली चाई सानी बाटा चुट्यावलान बने डाडले बैस्चरी चिच्चाई रहे कि थी फीजिकल कंपोनेंट जस्पाटा चाई कमबेट पावड डेराइब गरींचा त्यो तो उसमगा अलमस थेना वाने बिनचा यह अबजेक्टिव भैरेवल उसको अलमस जिरू थेयो बालबातर कुवान लेजे इसको कमबेट पावर के बाटा लियो डेराइब गरेवाने इसको सबजेक्टिव भैरेवल इसको लिडरिशिप और आपनो खाउस को स्प्रीट, मोटिवेशन, हाउसला बाटाशा को लेको देखिएंचा मिशन दुया तिन दात्यों मुख्य मिशन दून भैली लाई बिडिश भावताई बेरोग तो नियुंतरन करना नाधिन तो बड़ी से बड़ी समय सम्मा दोस्त्रों मिशन के वहरें बड़ी से बड़ी इन दुस्मन माथित कि नोखसान रहों, इंफड़ी, तो इन दात्यों को अर् को घ्25 मिशन के वहरें बड़ी से बड़ी समर् ताम जाहिं गयन गरणावत्यों यह अधिन गयात मिशन बलबभभभभ नालापानी नीज मिशन बलबभभ है तो फरी नावी थरी पुर्वरिया धिखींछ एगा मेल्टरी प्डरी ठ्रेप किस भनां दंग। इन श։न आपिको अधिंदन गयाता डाइउ खाने अधिकLP नाला पानी दुस्मन को हाथ मा पर्यो, तरह नेपाली फाउजले आत्म समर्पन गरे ना, रा उनियर को नैतिक रूप मा जीत भायो दोस्रों विश्य युद्धपसी गरियेका अद्धेन हरूले किये देखाउशन बने, रक्ष्यात्म कारे मा 30% बंदा बड़ी छेती ब्यहरनु परे मा प्राय, त्यो कारे मा खटियेको इकाई टुक्रिन्ष, नेपाली हरूले 90% बंदा बड़ी छेती ब्यहरता पनी, सफलता पुर्वक सई अनुक्रम मा ब्रेकाउट अपरेशन संचालन गरना सफल भाय, हैस्टिंग्स को बिचार मा कलंगा एउटा एस्तो ठाउतियो जसको रक्ष्या का निम्तितियां तैनात फौस्च जंग प्रतिरोद गरना, अदम्मे साहस बायक अरुगेई साधन धिये न, मेरो जीबन मा इस्तो द्रेर्ता वा बाहदुरी प्रदर्शन भायको देखे को थी न, उन्हेरो भागदै भागदै ने थे रम्रित्यु संगा पटक कई तरसन दै न थे, बंगाल आटिलरी का इतियास कारले लेखे का थिये, ढुंगा का पर्खाल भंदा दरीलो मुटूले स्ट्रेस्ट कर प्रतिरक्षा को काम गर्दो रहे सा बाईरी आई थूनेता सास धन्नेता सरी मना मनाई भूने रा एशरी की मुशरी नेपल बीगा खावजाले प्याहां बाटा आटे रा पैला ताले बेसरी, पैला ताले बेसरी स्वास्नी मान छे कोई रे रा, केटा केटी धुई रे रा, एडान कटाई ला खेटे भुड को नखाई पानी को, रग गत्रा आशुले ले खेको अजे ताजा छंदेचा कथा नाला पानी को कि आटा प्याश का भापया से काड्मषा का बाला बाल-गेत्रा ये रे रे dag पानी को नखात पानी को और आटे ये प्याश्नी को झाल झाल